स्वागत है आपका मेरे इस चैनल में। दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे pensioners और जवानों के लिए, जो खासकर pensioners के लिए जो अभी लेटेस्ट फैसला है उसके ऊपर बात करेंगे। दोस्तों, अभी pensioners के लिए जो उनके पेंशन में रिवीजन होता है या इंक्रीमेंट होता है, उसको लेकर अभी जो है फैसला आया हुआ है। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं आज के इस इंपॉर्टेंट अपडेट के बारे में। दोस्तों, इस पे लेके जो कोर्ट का जो बड़ा फैसला आ रहा है उसके ऊपर बात करेंगे। दोस्तों, अभी ये उन pensioners के लिए, उन जवानों के लिए जो कि रिटायर होके जाते हैं और जिनको कि इंक्रीमेंट नहीं लगता है, जिनके पेंशन में जो है नेक्स्ट जो है बढ़ोतरी नहीं होती, उसके ऊपर है। और दोस्तों, अगर हम बात करें तो इसमें अभी सत्ताईस पाँच दो हज़ार बाईस को ये लेटेस्ट अपडेट है और जहाँ पे आप तीस जून तक तो जॉब करते हो और शाम को जो तीस जून को ही आपकी रिटायरमेंट होती है, लेकिन जो आपका इंक्रीमेंट लगना वाला होता है वो लगता है एक जुलाई को। तो जो लोग जो है तीस तारीख तक काम कर रहे हैं, सिर्फ अगले दिन उनका इंक्रीमेंट लगना है, लेकिन उस दिन उनका रिटायरमेंट डेट है, उनको बड़ा इसका नुकसान हो रहा था, क्योंकि उनको सीधे सीधे एक नया इंक्रीमेंट जो pensioners के लिए जो नया बढ़ोतरी होनी थी वो उनको नहीं मिल पाती थी और लास्ट तक जो है उनको अगले छः महीने तक उसको वेट करना पड़ता था अगर वो रिटायर होते हैं या उनके लिए। तो उसी के लिए जो दोस्तों अभी एक बार फिर से याचिका दायर की गई थी और ये इसमें पिटीशन में बात की गई है कि अगर तीस छः तक कोई काम कर रहा है तो वो पूरा का पूरा जो है अगले इंक्रीमेंट का लेने का हकदार है, उसको इंक्रीमेंट मिलना चाहिए, क्योंकि सिर्फ पाँच छः घंटे की देरी की वजह से उसको पूरा का पूरा महीने का या पूरा जो छः महीने का जो अंतराल है वो ख़त्म नहीं किया जा सकता। इस केस में वो और पाँच छः घंटे और भी काम कर सकता है उसमें, लेकिन अगर पूरा का पूरा केस देखा जाए तो जो लोग भी तीस जून को रिटायर होते हैं वो एक जो नेक्स्ट इंक्रीमेंट है उनको नहीं मिलता। उसी के ऊपर जो है लेटेस्ट ये अपडेट आया दोस्तों, और इसको आप जो है ऑलरेडी जो है नेट पे आ चुका है, arm forces tribunal regional bench का जो अभी लखनऊ का फैसला है उसमें, और इसको आप ज़रूर जाके चेक करें इसमें, क्योंकि ये उन लोगों के लिए ज़रूरी है, सबके लिए ज़रूरी नहीं है, लेकिन उन लोगों के लिए जिन्होंने जिनका तीस जून को जो है जिस दिन अगले दिन जो है इंक्रीमेंट लगना होता है और तीस जून को उनका रिटायरमेंट होता है, तो वो सीधे सीधे जो है छः महीने पीछे चले जाते हैं। तो दोस्तों ये था आज का इंपॉर्टेंट अपडेट और एक इंपॉर्टेंट मुद्दा था उन लोगों के लिए जिनका कि गलती से एक दिन पहले पड़ जाता है, तो उनको जो है ये जो नेक्स्ट इंक्रीमेंट मिलना चाहिए। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिएगा, क्योंकि कोर्ट का जो अपडेट है आप खुद भी इंटरनेट पे चेक कीजिए, और कोई भी आप वीडियो देखते हैं तो उसको ज़रूर कंफर्म करें, उसके बाद ही अपना कोई फैसला लें। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.